अस्सलाम वालेकुम my YouTube family. तो कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। Welcome back to my channel. आज एक न्यू व्लॉग के साथ। आजकल मैं फ़ूड व्लॉग्स बना रही हूँ क्योंकि आप लोग मुझे जो है ना ज़्यादातर फ़ूड व्लॉग को पसंद करते हैं, तो इसी वजह से घर की रूटीन वगैरह बहुत कम मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। ज़्यादातर जो है ना मैं फ़ूड व्लॉग्स आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ और घर में जो भी बनता है वो तमाम चीज़ें मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। कोई स्क्रिप्टेड वीडियो नहीं है, जैसे कि कोई चीज़ मैं स्क्रिप्टेड बनाऊँ, जो सिंपली मेरे घर में बनता है, चाहे वो देसी खाना हो चाहे कोई स्पेशल कुछ भी हो, तो तमाम चीज़ें मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ज़बरदस्त रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसे जो है ना पिज़्ज़ा डो की तरह बनता है उसका डो, और आप लोग सब जानते हैं। Croissants बनाने के लिए जो है ना हमें दरकार होंगे कुछ चीज़ें जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। मैदा वन टेबल स्पून भर के ईस्ट, वन टेबल स्पून जो है ना आइसिंग शुगर और पिंच ऑफ सॉल्ट है। और हमें इस रेसिपी में जो है ना बटर चाहिए होगा और पानी। इस डो को हम जैसे पिज़्ज़ा डो रेडी करते हैं सेम उसी तरह से हम जो है ना इस डो को रेडी करते हैं और इसको राइज़ होने के लिए रख देते हैं। जैसे ही राइज़ होगा फिर उसके बाद जो है ना हम इसको इसके शेप के हिसाब से कट करेंगे, फोल्ड करेंगे और इसको बेक करेंगे। अच्छा, स्पेशली ये जो रेसिपी है ना ये ऑथेंटिक है, सेम उसी तरह से जो मार्केट में मिलता है सेम उसी तरीके से मैं बना रही हूँ इसको। और नेक्स्ट टाइम मैं इसको अपने स्टाइल में बनाऊँगी, इसमें कीमा वगैरह भर के। स्पेशली देखा जाता है croissant जो है ना सिंपल जैसे मिलते हैं तो बटर वाले होते हैं, जिसके अंदर बटर होता है, लेकिन अब मैं नेक्स्ट इसको बनाऊंगी तो इंशाल्लाह चीज़ में और इसके अंदर चीज़ ऐड करूंगी और कीमा स्टफिंग करूंगी इसके अंदर। तो सबसे पहले मैं क्या करती हूँ, बटर जो है ना हम साइड पर रख देते हैं, हमें बटर की ज़रूरत नहीं है इस वक्त। सबसे पहले जो है ना हम अपने डो को रेडी करते हैं। डो को रेडी करने के लिए हमें चाहिए होगा ईस्ट, आइसिंग शुगर और सॉल्ट। इन तमाम चीज़ों को इसके अंदर मैं ऐड कर देती हूँ और इसके बाद जो है ना इसको मिक्स करना है, ठीक है। और इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और इसके अंदर एक से दो टेबल स्पून ऑयल ऐड करेंगे। जिस तरह से हम नॉर्मल पिज़्ज़ा डो तैयार करते हैं सेम उसी तरह से। बस इतना ही ऑयल जो है ना इनफ होता है, क्योंकि हम इसमें बटर इसमें ऐड करेंगे तो इसमें और ज़्यादा जो है ना बहुत ज़्यादा ऑयल ऐड करने की ज़रूरत नहीं है।
पानी आप अपने हिसाब से इसके अंदर ऐड करें, जितना आपको चाहिए होगा उतना ऐड करें। इसको गूंदने के बाद मैं आप लोगों से मिलती हूँ। इसको अच्छे तरीके से मैंने गूंद लिया है और बस इसको सॉफ्ट होने के लिए मैं रख दूँगी ऑयल लगा के। जैसे ही राइज़ होगा फिर हम जो है ना इसको इसके शेप में कट करेंगे और बटर हमने चाहिए होगा बाद में इसकी फिलिंग करने के लिए।
डो को मैंने रख दिया था राइज़ होने के लिए और यहाँ जो है ना साथ साथ मैं क्रीम को बीट कर रही हूँ अच्छे तरीके से। दो तीन दिनों से बच्चे कह रहे हैं कि आपने जो है ना हमारे लिए केक्स नहीं बनाए और आज जो है ना हमें कप्स में नहीं चाहिए केक, आप हमारे लिए pastry बनाएं। तो इसी वजह से यहाँ जो है ना मैं chocolate pastry बना रही हूँ। इसका स्पंज मैंने पहले ही रेडी कर दिया था। तो अब साथ साथ यहाँ जो है ना मैं इसकी सेटिंग कर रही हूँ। मुझे एक कमेंट आया था कि आप सिर्फ चॉकलेट केक बनाती हैं, इसके अलावा कोई और फ्लेवर का नहीं बनाती। अगर मेरे पास कोई ऑर्डर आ जाता है बिल फ़र्ज़ तो मैं उसी हिसाब से बनाती हूँ। और ये तो ऑर्डर का है नहीं, मेरे बच्चों का है और मेरे बच्चे शौक़ से जो है ना चॉकलेट केक खाना पसंद करते हैं। तो उन्हीं के लिए जो है ना मैं अक्सर चॉकलेट कप केक्स बनाती हूँ, chocolate pastry बनाती हूँ। तो आज भी जो है ना बच्चों ने कहा हमें जो है ना वन पाउंड का केक नहीं चाहिए और ना ही हमें कप में चाहिए, हमें जो है ना pastry बना के दे दें। तो मेरे पास घर में जो जो चीज़ें अवेलेबल थी, बेकिंग का सारा सामान जो है ना ऑलमोस्ट मेरे पास ख़त्म होने वाला है, बस चंद चीज़ें रह गई हैं। और इसके अलावा आज भी मेरे पास क्रीम जो है ना एक ही कप था और मैदा भी ख़त्म होने वाला है और कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी हैं। तो इंशाल्लाह जब नेक्स्ट ग्रोसरी में लाऊंगी तो उसमें तमाम चीज़ें मैं अपने अपने लिए लेके आऊँगी, क्योंकि अब ये तो रोज़ का हो गया है, बच्चों को हर दो तीन दिन के बाद केक वगैरह चाहिए होते हैं, पेस्ट्रीज़, तो उनके लिए जो है ना मुझे बनाना पड़ता है। लेकिन ये बहुत अच्छी बात है कि बाहर का जो है ना मैंने अवॉइड किया हुआ है और घर पे ही मैं बच्चों के लिए केक्स वगैरह बनाती हूँ। तो इसी वजह से <laughs> जो है ना बस ये कह रही थी कि चॉकलेट केक मैं किस वजह से बनाती हूँ। चॉकलेट केक मेरे बच्चों को पसंद है तो इसी वजह से बनाती हूँ। और बस यहाँ जो है ना मैंने थोड़ा सा क्रीम अप्लाई किया, क्रीम भी बहुत ही कम था मेरे पास, तो क्रीम लगाने के बाद मैंने भर के इसमें चॉकलेट चिप ऐड किए और साथ साथ में ये बहुत ही अच्छा जो है ना सिल्की टाइप का चॉकलेट सिरप है जो कि मुझे बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में ये मिल चुका है। और क्या कहते हैं ये ईरानी प्रोडक्ट है। इसके अलावा जो दूसरा वाला है चॉकलेट सिरप वो थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, लेकिन ये भी बहुत ही अच्छा है टेस्ट में और क्वालिटी वाइज बहुत ही अच्छा है। तो बस यहाँ जो है ना शुगर सिरप से मैं इसको मॉइस्ट कर रही हूँ और बस इसको मैं क्रीम लगा के थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख दूँगी ताकि क्रीम जो है ना सेट हो जाए।
आधे घंटे के बाद मैंने केक को दोबारा फ्रिज से निकाल दिया था और इसके ऊपर जो है ना मैंने अच्छे तरीके से जो भी क्रीम था मेरे पास थोड़ा बहुत तो वो मैंने इसके ऊपर स्प्रेड किया हुआ है। अब इसको एक जो है ना स्क्रैपर से मैं थोड़ा बहुत सेट कर रही हूँ क्योंकि बाद में मुझे साइड से इसको कट करना है। बस जो है ना ऊपर वाले हिस्से को मैं अच्छे तरीके से थोड़ा बहुत डिज़ाइन कर रही हूँ स्क्रैपर की मदद से सिंपल। और मेरे पास चेरीज़ वगैरह नहीं है तो सोच रही हूँ चॉकलेट चिप से जो है ना इसकी थोड़ी बहुत मैं डेकोरेशन करूँ, जो कि चल के आगे चल के आप लोगों को मैं दिखाऊँगी किस तरह से मैंने ये पेस्ट्रीज़ बनाए हैं। तो बस साइड से इनको मैं करने लगी हूँ कट, क्योंकि इसके लेयर मुझे दिखाने हैं, क्योंकि अक्सर pastry में ऐसा होता है कि लेयर जो है ना बिल्कुल वाज़े तौर पर नज़र आते हैं। और ये क्या कहते हैं, वन पाउंड का केक है तो इसमें मैंने तीन लेयर नहीं किए, जस्ट मैंने दो लेयर में इसको कट किया है और बीच में मैंने क्रीम लगा दिया था। और ये जो साइड से मैं कट कर रही हूँ इसको मैं वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करूँगी, इसको अलग से जो है ना मैं फ्रिज में रख दूँगी। और ये भी ज़ाहिर खाने की चीज़ है तो वेस्ट तो करना नहीं है। और बस ये देखिए मैंने यहाँ जो है ना इसको साइड पे रख दिया है। अब इसके ऊपर मैं थोड़ा बहुत जो है ना चॉकलेट सिरप जो कि कैनवा का है तो वो मैं जो है ना लगा रही हूँ। बाद में मैंने सोचा कि क्यों मैंने पहले से लगाया है, तो कोई बात नहीं, चॉकलेट सिरप के बाद मैं इसकी कटिंग करूँगी, फिर थोड़ा सा और मैं ऊपर से इसको डेकोरेट करूँगी। और बस यहाँ जो है ना मैं इसके पीसेस कर रही हूँ, देखती हूँ कि छः या आठ जितने पीस बनते हैं तो वो मैं कर लूँगी। आप चाहें तो अपने हिसाब से कर सकते हैं और आप लोग भी कोशिश करें बच्चों के लिए हर चीज़, पिज़्ज़ा है, ब्रेड है, जो भी है, केक वगैरह आप घर पे बनाएं ताकि जो है ना हाइजीन का भी ख्याल रखना चाहिए। बाहर की चीज़ें आप लोगों को पता है और मुझे भी पता है, जितनी भी डिलीशियस कोई भी चीज़ हो, लेकिन जिस तरह हम बनाते हैं ना घर में, चाहे उसका शेप प्रॉपर हो या ना हो, लेकिन वो चीज़ खाने में मज़े की भी है और हाइजीन उसमें जो है ना ख़याल रखते हैं हम लोग। तो बस इसी वजह से आजकल मेरी पूरी कोशिश होती है हर चीज़ जो है ना मैं घर पे ही बनाऊँ। और बस लास्ट में मैंने यहाँ जो है ना चॉकलेट चिप्स से इसकी थोड़ी बहुत डेकोरेशन की है और चॉकलेट बॉल नहीं थे मेरे पास तो वो भी मुझे इंशाल्लाह लाने हैं। और माशाल्लाह ये देखिए कितने अच्छे तरीके से ये आ, मैंने कटिंग की है और बस एक हेयर टाइट कंटेनर में मैं इसको डाल दिया मैंने, अब फ्रिज में रख दूंगी। और मेरा बेटा कब से ज़िद कर रहा है कि मुझे अभी दो, तो मैंने कहा थोड़ा बहुत इसको ठंडा होने दो। तो ज़ाहिर बच्चे उनसे वेट नहीं होता है, तो इस वजह से एक पीस मैंने उसको दे दिए दी। और बस एक डेढ़ घंटे के बाद जैसे ही मैंने डो को चेक किया तो माशाल्लाह बहुत ही अच्छे तरीके से ये राइज़ हो चुका था। और बस इसको एक दो मिनट के लिए और मैं नीट करूँगी ताकि डो हमारा सॉफ्ट हो।
और बस इसके, इसको जो है ना मैदा लगा के, यानी खुश्का लगा के इसको थोड़ा बहुत मैं सेट करूँगी, क्योंकि इस वक्त डो की जो कंडीशन है बहुत ज़्यादा स्टिकी है, हाथों में चिपक रही थी तो इस वजह से मुझे थोड़ा बहुत इसमें जो है ना मैदा लगाना पड़ा। और इसके बाद मैं इसके जो है ना इक्वल साइज़ में वो पीसेस करूँगी ताकि जो पेड़े में बनाऊँ वो इक्वल साइज़ के ही हों। बस कुछ इस तरह से मैंने इसके जितने पेड़े बन सकते थे उस हिसाब से मैंने बनाए। और देखिए आप लोगों के सामने इसको सेट कर रही हूँ। और इसके बाद जो है ना मैं इनको बेलूँगी एक एक करके। पाँच दस मिनट का रेस्ट देने के बाद अब मैं इनको बेलने लगी हूँ। आप लोग भी जब बनाएँ तो इसी तरह से करें। बस अब यहाँ जो है ना एक एक डो को जो है ना एक एक पेड़े को मैं एक साथ जो है ना बेल के साइड पे रख दूँगी। और जो बटर है मेरा फ्रिज से निकाल के मैंने इसे जो है ना बाहर रख दिया था ताकि वो रूम टेम्परेचर पे आ जाए और अप्लाई करने में आसानी हो। और आप लोग भी इसी तरह से करें। और इतनी देर में मैंने तमाम जो पेड़े थे वो मैंने बेल लिए थे। अब बारी है बटर लगाने की। अच्छा ये ऑथेंटिक रेसिपी है और ये जो croissants recipe है, ये french recipe है। जब नेक्स्ट मैं बनाऊंगी तो अपने स्टाइल में बनाऊंगी, इसमें कीमा वगैरह, चीज़ जो भी मुझे ऐड करना होगा तो वो मैं ऐड करूँगी। लेकिन ये जो बेसिक रेसिपी है वो इसी तरह से बनती है। और जो मार्केट वगैरह में मिलते हैं वो बटर भी यूज़ करते हैं, शॉर्टेज भी यूज़ करते हैं, ऑयल में मैदा डाल के भी जो है ना इसकी फिलिंग करते हैं। तो सबसे बेस्ट जो है ना बटर है। और बस मैं भी इसी तरह से जो है ना बटर इसमें अप्लाई कर रही हूँ। और तमाम जो लेयर मैंने पेड़ के वो भेल के रखे थे तो उनको एक एक करके इनके ऊपर मैं लगाती जा रही हूँ और दोबारा से बटर लगा रही हूँ। जिस तरह हम लोग समोसे की पट्टियाँ बनाते हैं सेम उसी तरह से। अब जब ये एक यानी कंप्लीट हो जाए तो इसको मैं इतना बेलूँगी कि ये एक रोटी से थोड़ी बहुत मोटी यानी लेयर हमें मिले, बहुत ज़्यादा पतली नहीं करेंगे। जिस तरह घरों में नॉर्मल हम हम लोग रोटियां जो बेलते हैं ना उससे थोड़ा मोटा जैसे मैं इसको बेलूँगी, बहुत ज़्यादा पतला और या इस तरह से बहुत ज़्यादा थिक नहीं करूँगी। और बस इसको मैंने अपने हाथों से जो है ना फैला दिया है थोड़ा बहुत। और अब इसको जो है ना मैं बेलन के ज़रिए जो है ना थोड़ा सा बेल लूँगी ताकि जो है ना कटिंग करने में आसानी हो। और अब जो है ना इसके बाद हमें चाहिए होगा एक नाइफ़ जो कि बड़े साइज़ का होना चाहिए। सबसे पहले बिल्कुल सेंटर में कट लगाऊंगी इस तरह से, फिर उसके जितने मुझे पीसेस करने होंगे या आपको जितने पीसेस करने होंगे आप उसी तरह से कट करें। तो मैं छोटे-छोटे बना रही हूँ तो इसी वजह से मैंने इसके तकरीबन आठ से भी ज़्यादा हो रहे <laughs> होंगे मेरे ख़्याल से। और अब मैंने यहाँ जो है ना बेकिंग ट्रे को जो है ना मैंने पहले ही रेडी करके रख दिया था। कोई ऑयल वगैरह से मैंने ग्रीस नहीं किया, जस्ट पार्चमेंट पेपर जो है ना मैंने उसके ऊपर जो है ना लाइनिंग की है। अब यहाँ जो है ना एक एक पीस को मैं नीचे की तरफ से कट लगाऊंगी और सिंपल इसी तरह से मैं इसको फोल्ड करती जाऊंगी और तमाम जो पीसेस हैं इनको, इन सबको इसी तरह से जो है ना मैं फ़ोल्ड करूँगी। और आप चाहें, मैं दोबारा बता रही हूँ, इसके अंदर चीज़ की भी फिलिंग कर सकते हैं और कीमा वगैरह जो भी आपको पसंद है और ये सिंपल रेसिपी है जो कि बेसिक इसकी रेसिपी यही है, ऑथेंटिक रेसिपी। आप नाश्ते में से ले सकते हैं, एज अ स्नैक्स ले सकते हैं, चाय कॉफ़ी के साथ नुटेला आप आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, बटर के साथ खा सकते हैं, जैसे आपका दिल चाहे आप खा सकते हैं। तो बस यहाँ तमाम जो है ना मैंने डो को सेट किया हुआ है। अब मैंने लिया है यहाँ पे एक एग। एग को मैंने फेंट के जो है ना थोड़ी देर के लिए बाहर रख दिया था, क्योंकि ये फ्रिज में से मैंने निकाला है। तो रूम टेम्परेचर पे आने के बाद मैंने एग वॉश जो है ना इन पे किया, एग ब्रश के ज़रिए <laughs> मैंने लगाया है। और माशाल्लाह ये देखें कितने अच्छे तरीके से ये बेक होके आए बाहर, और इतने ये क्रिस्पी हैं, अंदर से सॉफ्ट हैं। यहाँ मैंने थोड़ा बहुत चॉकलेट सिरप से भी इसको चेक किया, इसका टेस्ट बहुत ही यमी है। I hope कि आज का व्लॉग आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, दिल खोल के सपोर्ट करें, बहुत ज़्यादा प्यार दिखाएं, वीडियोस को ज़रूर लाइक कीजिए करें। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। अपना अपने बच्चों का ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।